भूपेश बघेल जी की ऐसी कौन कौन सी योजनाएं हैं जो खासकर यहाँ के आदिवासी बहुल क्षेत्र में आपको ठीक ठाक देखने को मिला या फिर नहीं देखने को मिला?
अगर काम भी किया है, वो काम किया वाला पैसा भी वो स्व सहायता समूह को नहीं दिया गया है।
आपने कुछ समय पहले बताया कि हमारी भाजपा की सरकार में हमने बनाया, लेकिन अभी भी तो स्थिति ऐसी की ऐसी है, कभी कभी देखने को मिलता ही है।
अब ये क्या है, बहुत ही फॉरेस्ट एरिया होता है dantevada जिला।
पर्यटन के लिहाज से देखा जाए तो बहुत संभावनाएं हैं यहाँ पर। अब आपकी सरकार है, आपके अंदर क्या विज़न है इसको लेके?
बातचीत हुआ है। अब इसके पहले भी हम तीन साल तक लगातार उसको शुरू किए थे।
मामला है तो आपको नहीं लगता, आप जब जाते हैं तो भय नहीं लगता आपको कि घूम जाते हैं जब लोगों से मिलने जुलने जाते हैं, क्योंकि इतने सारे हादसे हो चुके हैं, तो आपको कभी भय नहीं रहता कि कहीं नक्सली बीच में आ जाएंगे?
देखिए, हम लोग अभी जनप्रतिनिधि होने के कारण हम जिस क्षेत्र में भी जाते हैं वहाँ पर पुलिस अपनी सुरक्षा की व्यवस्था करती है। हम जिधर भी जाते हैं तो वहाँ सुरक्षा की व्यवस्था रहता है।
तो आपके विज़न क्या है? वन संपदा से भरा है यहाँ पे, यहाँ पे उद्योग धंधे कल कारखाने खुलेंगे तो रोज़गार मिलेगा, ऐसा कोई आगे का रोड मैप है आपका?
देखिए, वास्तव में हमारे बस्तर अगर देखा जाए अनेक वन संपदाओं से भरा हुआ है। कहीं ना कहीं
नमस्कार, आप देख रहे हैं T N R news का खास कार्यक्रम सवाल जो आपका है और मैं हूं आपके साथ में राकेश निर्मलकर। हमारी कोशिश रहती है सवाल जो आपका है इस खास कार्यक्रम के माध्यम से कि हम छत्तीसगढ़ के राजनीतिक व्यक्तियों को आपके सामने लाएं, जनता से जुड़े मुद्दों को हम उठाएं और उनसे सवाल पूछें। साथ ही साथ उनके जो राजनीतिक जीवन है और उनकी जो निजी ज़िंदगी है उसके बारे में जो अनछुए पहलू हैं उनके बारे में हम आप सबके सामने लाने की कोशिश करते हैं कि उनका जीवन कैसा है। और इसी क्रम में आज हम हैं dantevada में। dantevada विधानसभा क्षेत्र से अभी जो भारतीय जनता पार्टी के विधायक बनकर आए हैं Chaitram Atami जी, वही हमारे साथ है। बातचीत के सिलसिलों को आगे बढ़ाएंगे कि कैसा उनका जीवन रहा है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में। हमारे जो कार्यक्रम का पहला पड़ाव रहता है सर, हमारी कोशिश रहती है कि हम छत्तीसगढ़ के जो राजनीतिक व्यक्ति हैं उनके जीवन के बारे में हम दर्शकों दर्शकों तक पहुंचाएं। आप अपने जीवन के बारे में बताइए Chaitram Atami जी। हमने बहुत सारे शोध किए आपके बारे में देखा, लेकिन बहुत कम जानकारियां हमको मिली। आप अपने जीवन के बारे में बताइए।
<coughs> हमारा जीवन शुरू से एक सादगी जीवन था और हम शुरू से किसान हैं और किसान के बेटे हैं। और मेरा जीवन शुरू से अब कृषि के क्षेत्र में हमेशा मैं खेती और ये सब बस्तर में जो परंपरा खेती है धान और ये सब उसी में मैं लगा रहा। और धीरे धीरे पढ़ाई के बाद मुझे पार्टी में जिम्मेदारी मिलते गया है। भारतीय जनता पार्टी में नीचे स्तर से संगठनों का जिम्मेदारी मिलता गया और बेखूबी से मैं निष्ठावान के साथ उस संगठन का काम पूरा करता गया।
जी, आप उप सरपंच रहे पहले, क्या कौन से पद से आपने शुरुआत की, पहली जिम्मेदारी कौन सी रही?
अच्छा, मैं सबसे पहले वार्ड पंच चुनाव लड़ा, फिर उप सरपंच बना।
हाँ, यही गीदम से?
हाँ, गीदम से, गीदम विकासखंड में ग्राम पंचायत कासोली, ग्राम पंचायत कासोली से उप सरपंच बना।
अच्छा,
फिर उसके बाद दूसरे बार जनपद सदस्य के लिए चुनाव लड़ा, फिर वो जनपद सदस्य बना। फिर उसके बाद तीसरे बार जिला पंचायत का चुनाव लड़ा, फिर जिला पंचायत सदस्य बना। फिर तेंदुपत्ता एक विभाग होता है, उसमें डिवीज़न का अध्यक्ष बना यूनियन का, उसमें भी पाँच साल का हो रहता है, उसमें भी मैं पाँच साल बना।
पहली बार आपको पार्टी ने मौका दिया विधानसभा चुनाव लड़ने का, पहली बार में जिम्मेदारी बड़ी थी, लगा था कि जीतेंगे नहीं जीतेंगे, क्योंकि एक बड़े नेता के बेटे छविंद्र कर्मा को आपने हराया है, चैलेंज था आपके लिए।
जी हाँ, पहली बार बहुत साल के बाद मुझे विधायक का प्रत्याशी बनाए भारतीय जनता पार्टी ने, और यहाँ मेरे प्रतिद्वंदी एक महेंद्र कर्मा के बेटे छविंद्र कर्मा था। निश्चित रूप से उनके सरकार था, वो बहुत ही राजनीति में उन लोग थे, फिर भी मैंने पूरा हिम्मत के साथ लड़ा और पूरा जनता ने मुझे बहुत ही सहयोग दिया और पहली बार dantevada विधानसभा में ऐतिहासिक वोटों से मैं जीत।
ले, लेकिन अब जीत के, आपके जीत के पीछे और उनके हार के पीछे आपको क्या कारण लगता है? उनका पारिवारिक विवाद भी चल रहा था, ये कारण है, या फिर जो सरकार थी कांग्रेस पार्टी की, भूपेश बघेल जी की, उनसे बस्तर के इस एरिया के जो जनजातीय लोग हैं वो नाराज़ थे?
हाँ, निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी ने पाँच साल सरकार में रही, भूपेश सरकार, उन्होंने जो हमारे dantevada ज़िले में इस विधानसभा में विकास का काम को लेकर उन्होंने कोई भी विकास का काम नहीं किया है, ना ही यहाँ जन कल्याणकारी सरकार की योजनाएं होती है वहाँ तक भी नहीं किया है। पाँच साल में कोई भी बड़ा काम नहीं किया है, केवल और केवल भ्रष्टाचार ही किया है, जिसके कारण हाँ उन्होंने हार का सामना करना पड़ा है। और हमारी जीत निश्चित रूप से हमारी पूर्ववर्ती सरकार पंद्रह साल में जो यहाँ पर काम किया था, जिस प्रकार तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह रहे, वो पी डी एस की बात अगर कहें या के किसानों को, गरीबों के लिए एक चावल की योजना चलाए, बहुत ही वो अच्छा योजना था जिसको लेके और तत्कालीन सरकार ने जो विकास की काम किया है, इतने रोड पुलिया पूरे जगह जगह विकास का काम किया है। और हमारे यहाँ एक education हब बनाया गया है। अभी यहाँ पर हम जहाँ बैठना रहते हैं गीदम के नगर पंचायत के पास में, जनपद पंचायत गीदम में एक education हब जौंगा के नाम से एक education सिटी का निर्माण हमारी सरकार ने किया था। और अगर युवा की ओर जाते हैं, युवाओं को रोजगार से जोड़ने की बात अगर कहें, उस समय तत्कालीन सरकार ने बी पी ओ कॉल centre के नाम से यहाँ पर तीन हज़ार युवाओं को यहाँ पर रोजगार से जोड़ा था। और महिलाओं की क्षेत्र में जाते हैं, महिलाओं के क्षेत्र में एक शक्ति गारमेंट के नाम से उनको सिलाई कढ़ाई का प्रशिक्षण दे के उनको उस रोजगार से जोड़ा है। ये हमारी भारतीय जनता पार्टी के रमन सिंह के सरकार ने जो इसके पाँच साल के पहले जो काम किया है, उस काम को लेकर हम उन लोगों ने चुनाव में आया है। और निश्चित रूप से चुनाव में पूरे यहाँ के जनता ने हमारा समर्थन किया, सहयोग मिला और भारी मतों से हमको जीत दिलाया है।
वो, वो तो चलिए, आपने पिछली सरकार, आपकी सरकार रही उसके बारे में बताया। भूपेश बघेल जी की ऐसी कौन कौन सी योजनाएं हैं जो खासकर यहाँ के आदिवासी बहुल क्षेत्र में अब आपको ठीक ठाक देखने को मिला या फिर नहीं देखने को मिला? कई था कई सारी योजनाएं थी उनकी।
उनकी तो एक गोटान की योजना था, और भूपेश बघेल के बहुत ही मतलब गोटान की योजना था, गांव-गांव में गोटानों का निर्माण किया गया है। अब वहाँ पर स्व सहायता समूह को खाद बनाने का जिम्मेदारी दिया गया है। अब गोटानों के बारे में अगर यहाँ देखोगे, वहाँ गोटान में ना ही गाय है ना ही चारा है। अगर वहाँ कोई काम भी कहीं किया है, एक दो महीना काम किया है, गोबर खरीदी करके खाद बनाने का अगर स्व सहायता समूह ने अगर काम भी किया है, वो काम किया वाला पैसा भी वो स्व सहायता समूह को नहीं दिया गया है। ये भूपेश बघेल की योजनाएं था, ये स्थिति भूपेश बघेल की।
जी। स्वास्थ्य को लेकर यहाँ की बहुत सारी बातें चलती हैं सर, वो नेशनल लेवल पर चलती हैं। आज भी सुदूर जो अंचल क्षेत्र हैं, खाट पर मरीजों को ले पुल पुड़िया सड़क, आपने कुछ समय पहले बताया कि हमारे भाजपा की सरकार में हमने बनाया, लेकिन अभी भी तो स्थिति ऐसी की ऐसी है, कभी कभी देखने को मिलता ही है।
अब ये क्या है, बहुत ही फॉरेस्ट एरिया होता है dantevada ज़िला।
ऐसा तो अभी नहीं है। अभी जैसे हमारे सरकार के समय एक सौ आठ एम्बुलेंस दिया गया था और कांग्रेस की सरकार ने उसको बंद कर दिया गया, जिसके कारण यह एम्बुलेंस ही नहीं था, समय पर नहीं पहुंच पाती थी और लोगों को काट में लाने के लिए मजबूरी होना पड़ा है कांग्रेस के सरकार में। अब हमारी सरकार बनी है, निश्चित रूप से हमारी सरकार में जैसे ही सरकार बनी ऐसे ही अभी एम्बुलेंस सारे गांवों में जा रही है, हर जगह पहुंच रही है। अगर कोई ऐसे क्षेत्र है, हमारे बहुत फॉरेस्ट एरिया, पहाड़ी एरिया होता है, अगर कहीं रोड अगर यहाँ एक दो जगह ऐसा है, हम उसको भी अभी दुरुस्त करेंगे। उस क्षेत्र में भी हम रोड पुलिया, ताकि एम्बुलेंस हर गांव हर मोहल्ले में पहुंचे, जिसके लिए हमारी सरकार ने काम कर रही है। आने वाला समय में ऐसे कोई भी शिकायत नहीं आएगी मेरे विधानसभा में।
लेकिन ये, ये जो स्वास्थ्य को लेकर ही हम बातचीत कर रहे हैं ना सर, स्वास्थ्य में ही यहाँ पे महिलाओं को महिलाओं के कुपोषण की बात आती है। कुपोषण आदिवासी क्षेत्र में बहुत अभी भी है, तो इसको लेकर आप क्या प्रयास कर रहे हैं?
देखिए, यहाँ पर कुपोषण के लिए जो भी सरकार आई, कुपोषण के लिए यहाँ बहुत सारी सरकार की योजनाएं चल रही है और हमारी सरकार आई और मुझे यहाँ विधायक बनने का मौका मिला है। कहीं ना कहीं कुपोषण का एक कारण देखा जाए वो है पानी। पानी के कारण ही एक कुपोषण ज़्यादातर के होता है और हमने अभी सीधा जिला प्रशासन को निर्देश दिया है, आदेश किया है कि हर आंगनबाड़ी में आर ओ वाटर लगाया जाएगा, हर स्कूल में आर ओ वाटर लगाया जाएगा, ताकि बच्चों को पीने का शुद्ध पानी कैसे मिले, ये हम चिंता कर रहे हैं। और मोदी जी के हमारे एक योजना है, जल नल जल योजना है जो चल रहा है, घर घर में नल हो, ये मोदी जी को योजना है और आम व्यक्ति को अच्छे शुद्ध पानी मिले, ये मोदी जी की योजना है।
नल जल योजना।
और इस मोदी जी की योजना को कांग्रेस सरकार ने कहीं आधा टैंकी बना दिया था, कहीं घर में नल लगा दिया रहा, उस नल में पानी ही नहीं आ रहा था। ये स्थिति अभी भी है और अभी हम तत्काल उसको बहुत जल्दी पूरा करते हुए घर घर में शुद्ध पीने का जल पहुंचाने वाले हैं।
यहाँ पे नक्सलवाद बहुत बड़ा मुद्दा रहा है सर, और नक्सलवाद की बदनामी ने इस एरिया को ऐसा बदनाम किया है कि राष्ट्रीय स्तर पर यहाँ पे अगर बात चलती है तो यहाँ की जो सौंदर्यता है, dantevada में है हम, माँ दंतेश्वरी कितना प्रसिद्ध नाम, शक्तिपीठों में जिनका नाम चलता है, पर्यटन के लिहाज से देखा जाए तो बहुत संभावनाएं हैं यहाँ पर। अब आपकी सरकार है, आपके अंदर क्या विज़न है इसको लेके?
देखिए, हमारे dantevada ज़िला में भी माता दंतेश्वरी पूरे दुनिया के शक्तिपीठों में हमारे भी माँ दंतेश्वरी है और यहाँ बहुत दूर दूर से पर्यटक माँ दंतेश्वरी का दर्शन करने के लिए आते हैं। निश्चित रूप से हमने सोचा है एक बारसुर नगरी है, यह भी एक बहुत बड़ी एक नगरी है, बारसुर नगरी है। अब वहाँ भी कहा जाता है पुराने काल से वहाँ एक से एक मंदिर बना हुआ है और जहाँ गणेश की मूर्ति है बारसुर में, एशिया की तीसरा नंबर की ऐसे एक प्रसिद्ध गणेश जी की मूर्ति है या। और वहाँ मामा बाचा मंदिर है, बत्तीसा मंदिर है, वहाँ बहुत सारा वहाँ की कहानी है। पचास तर तालाब वहाँ बनाया गया, पैंतालीस तालाब, पैंतालीस मंदिर, ऐसा पहले के राघवंशी राजाओं ने ऐसा बनाया गया है। अब उसको बाड़ासुर के रहे ऐसा भी कहा जाता है, उनके राज रहा है ऐसा। और आज भी बहुत ही पर्यटक के लिए वहाँ एक इंद्रावती नदी है, वहाँ एक साथ दारा के नाम से वहाँ जाना जाता है। हमारे छिंदनार की ओर हम जाते हैं, अंधावाड़ा है, बहुत ही विख्यात जलप्रपात के नाम से उसको भी जाना जाता है। निश्चित रूप से हमारी सरकार है, अभी मैं बहुत जल्दी वहाँ बारसूर महोत्सव शुरू करने वाला हूँ। वहाँ हमारे पर्यटन मंत्री से बातचीत हुआ है। अब इसके पहले भी हम तीन साल तक लगातार उसको शुरू किए थे, पाँच साल कांग्रेस की सरकार रही और उन्होंने उस बारसूर महोत्सव को बंद कर रखा था। और इधर dantevada क्षेत्र में आगे जाते एक डोलकल डोलकल के नाम से ये गणेश जी का एक वहाँ मूर्ति है और बहुत ही ऐसे सौंदर्य पहाड़ है और वहाँ भी एक डोलकल की मूर्ति है, उसको भी हम वहाँ भी लोग जाने लगे हैं।
ढोलकल गणेश जी का।
ये सारे चीज़ को हम बहुत ही अच्छा से डेवलप करेंगे और आने वाले समय में दूर दूर से लोग आएंगे, आराम से इस पर्यटन को हम बढ़ावा के लिए बहुत कुछ अब करने वाले हैं।
जी, बहुत ज़रूरी है सर, क्योंकि छत्तीसगढ़ का एक सौं सबसे बड़ा केंद्र अगर पर्यटन के लिहाज से देखा जाए तो बस्तर बन सकता है। मैं नक्सलवाद पे बात कर रहा था, पिछले बार भीमा मंडावी जी आप ही के पार्टी के विधायक थे, लेकिन हमले में उनके ऊपर हमला हुआ naxal. एक जनप्रतिनिधि के लिए कितना बड़ा टफ ये चुनौती होता है यहाँ पे ट्रैवल करना, अलग अलग क्षेत्रों में जाना, क्योंकि अभी देखा है कुछ सालों में कि बीजेपी के नेताओं को बहुत टारगेट किया है नक्सलियों ने सर।
हाँ, ये तो हमारे dantevada ज़िला है और पूरे बस्तर, बस्तर ही नहीं पूरे छत्तीसगढ़ का मामला है नक्सली को लेकर। और यहाँ तो हम जहाँ रहते हैं निश्चित रूप से संवेदनशील क्षेत्र है और उस समय हमारे तत्कालीन विधायक रहे, उनको नक्सलियों ने कहीं ना कहीं हत्या कर दी है। और ये सब ये मामला अब संवेदनशील क्षेत्र तो है ही है, फिर भी अब ये सरकार की जिम्मेदारी है। अब सरकार क्या करने वाली है, ये सरकार की मामला और एक कोई खाली dantevada का मामला नहीं है, ये पूरा छत्तीसगढ़ का मामला है।
छत्तीसगढ़ का मामला है तो आपको नहीं लगता, आप जब जाते हैं तो भय नहीं लगता आपको कि घूम जाते हैं जब लोगों से मिलने जुलने जाते हैं, क्योंकि इतने सारे हादसे हो चुके हैं, तो आपको कभी भय नहीं रहता कि कहीं नक्सली बीच में आ जाएंगे?
देखिए, हम लोग अभी जनप्रतिनिधि होने के कारण हम जिस क्षेत्र में भी जाते हैं वहाँ पर पुलिस अपनी सुरक्षा की व्यवस्था करती है। हम जिधर भी जाते हैं तो वहाँ सुरक्षा की व्यवस्था रहता है। सुरक्षा के बीच में हम क्षेत्र में जाते हैं और क्षेत्र में जाके हम सरकार की योजना और यहाँ की विकास को लेकर निश्चित रूप से हम आम आदमी तक जाते हैं, आम जनता तक जाते हैं, ये जाती।
आपको कहीं जाना है सर, जल्दी जल्दी से सवाल दो तीन और कर लेते हैं। धर्मांतरण का मुद्दा यहाँ पे बहुत ज़्यादा हावी रहा है और भाजपा इसको लेकर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती है, एक्टिव मोड में कि यहाँ धर्मांतरण हो रहा है। कांग्रेस के समय में ज़बरदस्त उसको घेरे में लेती थी, अभी भी ऐसी स्थिति है, इसको लेकर आप क्या प्रयास करेंगे?
देखिए, यहाँ पर बस्तर ज़िला में भी अब धर्मांतरण का विषय बहुत, वो भी बहुत बड़ी विषय है। और कहीं ना कहीं इस क्षेत्र में हमारे भोले भाले आदिवासी जनजाति के लोग यहाँ रहते हैं और उस पर भी जाकर कहीं ना कहीं धर्मांतरण का विषय यहाँ चलता है। और अभी आने वाले समय में अब मेरे कार्यकाल में किसी को ज़बरदस्ती यहाँ धर्मांतरण नहीं होगी, मैं अभी आश्वस्त करता हूँ। अगर उस पर भी सरकार ने कानून लाया है और उस कानून को कड़ा से कार्रवाई करेगा, उस पर अमल करेगा, आगे जाके निश्चित रूप से तो तेज़ी से धर्मांतरण हो रहा था वो रुक जाएगा।
जी, यहाँ के नौजवानों के लिए जो सबसे बड़ी चुनौती रहती है ना रोज़गार की, दूसरे राज्यों में चले जाते हैं सर पलायन करके रोजी रोटी के लिए। आपके विज़न क्या है? वन संपदा से भरा है यहाँ पे, यहाँ पे उद्योग धंधे कल कारखाने खुलेंगे तो रोज़गार मिलेगा, ऐसा कोई आगे का रोड मैप है आपका?
देखिए, वास्तव में हमारे बस्तर अगर देखा जाए अनेक वन संपदाओं से भरा हुआ है। कहीं ना कहीं कांग्रेस की सरकार पाँच साल रही है, उस दौरान बहुत सारे लोग पलायन करके बाहर जाते थे। हम अभी उस समय कोई किसी प्रकार का ग्राम पंचायतों में कोई काम नहीं दिया जाता था ताकि उनको काम, पर्याप्त काम मिले और अपने क्षेत्र में, अपने गांव में वो काम करें। और हम चाह रहे हैं हमारी सरकार जैसी आई उन सारे लोगों को हम उन्हीं के क्षेत्र में काम उपलब्ध करा रहे हैं ताकि वो अपने घर में रह के, अपने गांव में रह के, अपने गांव के विकास का, डेवलप का एक काम करे। और हम निश्चित रूप से हम पलायन को रोकने वाले हैं और पलायन नहीं होगा। और बेरोजगारों को रोजगार के लिए बहुत सारे सरकार की योजनाएं हैं, अब उस योजना से जोड़ेंगे, जोड़ने वाले हैं। और आपको मालूम होगा अभी देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो योजना चलाई है, ये मोदी गारंटी, हमारे प्रदेश के मुखिया माननीय विष्णुदेव साय जी ने जब चुनावी घोषणा किए थे, भारतीय जनता पार्टी ने जब चुनावी घोषणा में लाया गया था, जैसे ही हमारी सरकार बनेगी हम किसानों की क्षेत्र में अगर जाए तीन हज़ार एक सौ रुपया में धान खरीदी करेंगे, प्रति एकड़ में इक्कीस क्विंटल धान खरीदी करेंगे, ये चुनावी घोषणा था। और आपने देखा है, और दो साल की बोनस, बकाया बोनस को भी हम सरकार बनेंगे तो डाल देंगे। आप देखे होंगे जैसे ही हमारे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी ने शपथ लिया और दूसरे दिन कैबिनेट का बैठक लिया और सीधा घोषणा कर दिया और दो साल का बकायदा बकाया बोनस तीन हज़ार सात सौ रुपये सीधा किसानों के खाता में डाल दिया गया। और अभी आपको मालूम होगा आज ही किसानों के खाते में वो अंतर की राशि सीधा एक मुश्त डालने वाले हैं। ये मोदी की गारंटी है था और हमारी सरकार ने पूरा किया है। और कल परसों हमारे महतारी वंदन योजना को अगर आप देखते हैं, ये भी मोदी गारंटी था। हमारे प्रदेश के मुखिया विष्णुदेव साय जी ने महतारी वंदन की वंदन योजना मेरे dantevada जिला में चौवन हजार चौवालीस हजार चौवालीस हजार महिलाओं के खाते में पाँच करोड़ से अधिक राशि डाल दिया गया है। और ये ऐसा नहीं है बाकी किसी का नहीं हुआ है, वो लगातार प्रोसेस में है, वो बनते जाएगा, फिर डालते जाएंगे। ये हमारे मोदी जी की सरकार ने बहुत बड़ी उपलब्धि की, ये है Modi guarantee।
Modi guarantee Modi guarantee करके तारीफों में कसीदे पड़ रहे हैं सर, लेकिन लोकसभा चुनाव इसी साल होना है दो हज़ार चौबीस में, उसको लेकर तैयारी कैसी है? बस्तर में चूंकि अभी दीपक बैज जी है कांग्रेस पार्टी के, वापसी होगी?
देखिए, ये हमारे बस्तर लोकसभा है। अब हम बताएं ना आपको, हमारी सरकार जैसे आई किसानों का वायदा पूरा किया, अभी मातारी वंदन योजना था उसकी पूरा किया, तेंदू पत्ता अभी सीजन आने वाला है, आज तेंदू पत्ता का भी वो सब करने वाला है। ये हमारी सरकार ने जो घोषणा किया था, इस सारे घोषणा को लेकर हम पूरा करते जा रहे हैं। और मोदी जी गारंटी जो है उसको लेकर अब आने वाला लोकसभा में हमारा प्रत्याशी निश्चित रूप से यहाँ बस्तर लोकसभा से जीतने वाला है। और दीपक बैज तो आप जानते ही है, एक हमारा मंडल अध्यक्ष था, अब दीपक बैज प्रदेश अध्यक्ष था, मंडल अध्यक्ष ने प्रदेश अध्यक्ष को हरा दिया, तो अब क्या सवाल है, अब हमारा लोकसभा में वो कहाँ से जीतने वाला है। निश्चित रूप से दीपक बैज की हार है और हमारी प्रत्याशी की जीत है। छत्तीसगढ़ में ग्यारह की ग्यारह सीट हम जीतने वाले हैं।
चलिए ठीक है, आपका आत्मविश्वास नतीजों के बाद पता चलेगा कि कितना सही होता है सर। खैर, आपने समय दिया हमको, बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते आपके क्षेत्र की जनता से हमारे माध्यम से कोई संदेश देना चाहें सर, हमारे माध्यम से यदि अपने क्षेत्र की जनता को कुछ कहना चाहें।
देखिए, अभी बहुत ही अच्छा लगा आपके न्यूज़ ने मेरे पास आए और मेरे से बातचीत किए हैं, और निश्चित रूप से मैं आपके माध्यम से हमारे इस क्षेत्र के जनता को बहुत ही शुभकामनाएं देता हूं। आने वाला समय में जिस प्रकार मुझे विधायक बनाने के लिए जनता ने स्वयं आया और हर प्रकार का मुझे समर्थन दिया, भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दिया और कमल छाप पर बटन दबाकर मुझे भारी बहुमत से विजय बनाए। और इस न्यूज़ के माध्यम से, आपके माध्यम से यहाँ की जनता को मैं बहुत ही अपील करता हूँ कि अब लोकसभा का चुनाव आया है, उसमें भी मुझे जैसे प्यार आशीर्वाद मिला, ऐसे ही लोकसभा के प्रत्याशी को यहाँ के जनता ऐसे प्यार दे, आशीर्वाद दे, हर प्रकार का जन समर्थन मिले और हमारा प्रत्याशी जीतकर दिल्ली में जाए और यहाँ का डबल इंजन की सरकार बनाने में यहाँ के जनता का सहयोग मिलेगा, ऐसे अपील करता हूँ आपके माध्यम से। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। तो आपने सुना, Dantevada विधानसभा क्षेत्र से अभी भारतीय जनता पार्टी के विधायक है वर्तमान में Chaitram Atami जी, जिनका कहना है कि अभी लोकसभा चुनाव आने वाला है और छत्तीसगढ़ की जो ग्यारह सीटें हैं वो जीतेंगे, और साथ ही साथ छत्तीसगढ़ में आने वाले पाँच साल में विष्णुदेव साय सरकार बहुत विकास करने वाले, खासकर बस्तर को ध्यान देने वाली है, ऐसा इनका कहना है। बहरहाल इस खास पेशकश में इतना ही। अगली बार होगी आप सबसे फिर मुलाकात, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।